मैं आदिल खान जी आप ही के साथ शुरुआत करने जा रही हूँ। आज की बैठक कैसी रही आपकी?
देखिए, आज की बैठक बहुत शानदार रही और जैसा भी आपके चैनल के माध्यम से हम लोग भी सुन रहे थे और पूरा देश सुन रहा था कि लगभग ढाई घंटे बैठक चली और उस पर बहुत ही हेल्दी डिस्कशन हुआ और बहुत जल्द ही हम लोग सीट शेयरिंग का ऐलान भी कर देंगे। तो मुझे लगता है कि हिंदुस्तान के भविष्य के लिए, इस देश के गरीबों के लिए, इस देश के बेरोजगारों के लिए, इस देश की बढ़ती हुई महंगाई के लिए, इस देश के आत्महत्या कर रहे किसानों के लिए, महिलाओं के लिए, नौजवानों के लिए, छात्रों के लिए आज की बैठक बहुत ही शानदार रही।
हम्म। हम्म।
और मुझे खुशी होती है प्राची जी कि आज देश के अंदर जब लोकसभा चुनाव की चर्चा होती है तो इंडिया गठबंधन की चर्चा होती है सबसे ज्यादा, क्योंकि लोग इंडिया की तरफ उम्मीद भरी नजरों से देख रहे हैं और हम इस उम्मीद को कभी टूटने नहीं देंगे।
हम्म। बिल्कुल नहीं आदिल खान जी, आदिल खान जी, आपके मुद्दे आपके मुद्दे तो मैं तब से सुन रही हूं जब से आप लोगों ने india alliance बनाया है।
हम इस देश के लोगों को महंगाई से मुक्ति दिलाएंगे, बेरोजगारी से मुक्ति दिलाएंगे।
चार बैठकें हो गई और इन चारों बैठकों में एक ही लाइन सुनने को मिल रही है कि हम मजबूती के साथ चुनाव लड़ेंगे। अब कैसे लड़ेंगे ये तो बताइएगा ना, कब तक बताइएगा कि कौन कितनी सीट पर अपना दावा ठोक रहा है, कितने सीटों पर बातें बनी। आज की बैठक में कोई रिजल्ट निकला कि नहीं निकला?
देखिए प्राची जी, सबसे अच्छी बात यह है कि हम लोग लगातार बैठक कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं। एक बार उनसे भी सवाल पूछिए जो 40 दलों का गठबंधन लेकर घूम रहे हैं, आज तक ना एक बैठक कर पाए और ना एक आज तक एक उनके तरफ से कोई स्टेटमेंट आया। हम तो हेल्दी डिस्कशन कर रहे हैं, बैठकर बातचीत कर रहे हैं और जहां समान समान उसके लोग होंगे, 28 दल एक साथ मिलेगा तो निश्चित तौर पर एक हेल्दी डिस्कशन होगा। और मैं तो कहता हूं कि इस देश के भविष्य के लिए ये डिस्कशन हो जाने दीजिए और रिजल्ट निकल कर आने दीजिए।
हम्म।
आपके सारे व्यूअर्स को, दर्शकों को मैं कहना चाहता हूं कि बहुत जल्द ही
तो कितना इंतजार और करूं मैं? मैं तो रिजल्ट के लिए तैयार बैठी हूं आदिल खान जी, आप यकीन मानिए इतना इंतजार आप लोगों पर है उतना ही इंतजार मुझे भी है। और मैं तो आपसे डेडलाइन लेना चाह रही हूं आज। मुझे बता दीजिए, इकतीस दिसंबर तक आप लोगों ने पहले कहा था, जनवरी का फर्स्ट वीक बीतने को है, फरवरी में, फरवरी में मैं आपसे पूछूं कि कितनी सीटों पर आप लड़ रहे हैं, कितने सीटों पर कांग्रेस और बाकी आपके दल?
नहीं नहीं प्राची जी, देखिए आपको पूछने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। बहुत जल्द ही, जैसा आपने देखा कि आज एक बैठक हुई और बहुत हेल्दी बैठक हुई, बहुत शानदार बैठक हुई, तो बहुत ही जल्द इस देश के लोगों को पता चल जाएगा सीट शेयरिंग के बारे में ही।
हम्म। हाँ।
एजेंडा सबको पता है, मुद्दा सबको पता है, सिर्फ एक सीट शेयरिंग ही तो बाकी है और इस सीट शेयरिंग पर लगातार चर्चा हो रही है।
आदिल जी, यही महत्वपूर्ण चीज है, ये आप भी जानते हैं, ये मैं भी जानती हूँ।
पर कम से कम उनसे भी तो पूछिए जो 40 दल का गठबंधन बनाए घूम रहे हैं, वो कैसे करेंगे।
मुद्दे तो आप मुद्दे तो आप तब से बता रहे हैं जब से आप सारे के सारे दल एक साथ मिले हैं। मुद्दे तो आप तब से बता रहे हैं, लेकिन लड़िएगा कैसे ये आप नहीं बता पा रहे हैं। और ये आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं, आपके अपने नेता बताते हैं।